Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं फिल्मफेयर अवार्ड 2024 से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे नोट जरूर करते जाइएगा। पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, फिल्मफेयर अवार्ड पहली बार कब प्रदान किए गए थे? आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन में। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा कि फिल्मफेयर अवार्ड पहली बार कब प्रदान किए गए थे? उन्नीस सौ चौवन में प्रदान किए गए थे। अब सवाल आता है कि फिल्मफेयर अवार्ड किसे प्रदान किया जाता है? तो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के जो कलाकार होते हैं उन्हें यह प्रदान किया जाता है। ठीक है, तो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के कलाकारों को फिल्मफेयर अवार्ड दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, 2024 में आयोजित फिल्मफेयर अवार्ड का यह कौन सा संस्करण था? आंसर हो जाएगा उनहत्तरवां संस्करण, यानी 2024 में उनहत्तरवें एडिशन के फिल्मफेयर अवार्ड प्रदान किए गए हैं। दोस्तों, आपको याद रखना है कि इस साल जो फिल्मफेयर अवार्ड का समारोह था ये गिफ्ट सिटी गांधीनगर गुजरात में किया गया था। ठीक है, तो आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि फिल्मफेयर अवार्ड 2024 का समारोह किस राज्य में आयोजित किया गया था? तो ये गुजरात राज्य में आयोजित किया गया था और गुजरात के गांधीनगर में इसका आयोजन हुआ था। अगला क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सबसे अधिक नॉमिनेशन किस फिल्म को मिले थे? आंसर हो जाएगा रॉकी और रानी की प्रेम कहानी को। तो ये जो फिल्म थी इसको सबसे अधिक नॉमिनेशन मिले थे। तो दोस्तों, रॉकी और रानी की प्रेम कहानी फिल्म को 20 नॉमिनेशन मिले थे। एनिमल फिल्म को 6 पुरस्कार प्राप्त हुए हैं और ट्वेल्थ फेल फिल्म को 5 पुरस्कार मिले हैं। तो ये सभी पॉइंट भी आप नोट करते जाइएगा। अगला क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता यानी बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ranbir kapoor को। तो फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में ranbir kapoor को बेस्ट एक्टर चुना गया है। किस फिल्म के लिए उन्हें बेस्ट एक्टर चुना गया है? तो उनकी एक फिल्म है एनिमल, जो कि काफी फेमस रही है, तो उसके लिए उन्हें बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। दोस्तों, याद रखिएगा कि जो एनिमल फिल्म है इसके डायरेक्टर कौन है? संदीप रेड्डी वांगा। अगला क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री यानी बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा alia bhatt को। तो दोस्तों, alia bhatt को उनकी फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री यानी बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। अगला क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा विकी कौशल को। ठीक है दोस्तों, तो बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? विकी कौशल को। किस फिल्म के लिए उन्हें यह अवार्ड मिला है? तो डंकी फिल्म के लिए उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री यानी बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा शबाना आजमी को। तो दोस्तों, शबाना आजमी को फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में क्रिटिक्स सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? यानी क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? आंसर हो जाएगा विक्रांत मैसी को। तो दोस्तों, विक्रांत मैसी को ट्वेल्थ फेल फिल्म के लिए क्रिटिक्स सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है। अगला क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में क्रिटिक्स सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? तो आंसर हो जाएगा रानी मुखर्जी और शेफाली शाह को। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगर हम बात करें रानी मुखर्जी की तो उन्हें Mrs Chatterjee versus Norway versus film के लिए यह अवार्ड दिया गया है और शेफाली शाह को थ्री ऑफ अस फिल्म के लिए यह अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? आंसर हो जाएगा ट्वेल्थ फेल को। तो दोस्तों, ये जो फिल्म है ट्वेल्थ फेल, ये आईपीएस मनोज कुमार शर्मा के जीवन पर आधारित है। ये आप देख सकते हैं, ये हैं आईपीएस मनोज कुमार शर्मा, तो इनके जीवन पर आधारित है ये फिल्म ट्वेल्थ फेल। इसके निर्देशक कौन है? विधु विनोद चोपड़ा। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। इसके कलाकार हैं विक्रांत मैसी, मेधा शंकर, अनंत बी जोशी और अंशुमान पुष्कर। तो ये सभी कलाकार हैं, इन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है ट्वेल्थ फेल फिल्म में। अगला क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में बेस्ट डेब्यू अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? आंसर हो जाएगा इसका अलीजेह अग्निहोत्री को। तो ये आप देख सकते हैं, ये हैं अलीजेह अग्निहोत्री, तो इन्हें बेस्ट डेब्यू अभिनेत्री का अवार्ड मिला है। अगला क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में बेस्ट डेब्यू अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? तो आंसर हो जाएगा आदित्य रावल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में बेस्ट डेब्यू डायरेक्टर का अवार्ड किससे मिला है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा तरुण डुडेजा को। किसे मिला है दोस्तों? तरुण डुडेजा को। तो तरुण डुडेजा की बात करें तो उनकी फिल्म धक धक के लिए उन्हें बेस्ट डेब्यू डायरेक्टर का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में क्रिटिक्स बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? आंसर हो जाएगा जोरम को। तो दोस्तों, जोरम फिल्म के डायरेक्टर कौन है? देवाशीष मखीजा। एक्टर हैं मनोज बाजपेयी और तनिष्ठा चटर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड किसे मिला है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अविनाश अरुण धावरे को। तो दोस्तों, थ्री ऑफ अस के लिए अविनाश अरुण धावरे को बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड मिला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्म फेयर अवार्ड 2024 में बेस्ट प्रोडक्शन डिजाइन का अवार्ड किससे मिला है? आंसर हो जाएगा सुब्रत चक्रवर्ती और अमित राय को। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, Subrat Chakraborty और अमित राय को फिल्म सैम बहादुर के लिए बेस्ट प्रोडक्शन डिजाइन का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ म्यूजिक एल्बम का अवार्ड किसे मिला है? आंसर हो जाएगा एनिमल फिल्म के सभी म्यूजिक डायरेक्टर को। तो एनिमल फिल्म के म्यूजिक डायरेक्टर कौन कौन है? प्रीतम, विशाल मिश्रा, मनन भारद्वाज, हर्षवर्धन रामेश्वर, श्रेयस पुराणिक, आसिम केम्पसन और भूपेंद्र बब्बल। तो इन सभी को सर्वश्रेष्ठ म्यूजिक एल्बम का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ गीतकार का अवार्ड किसे मिला है? आंसर हो जाएगा अमिताभ भट्टाचार्य को। तो अमिताभ भट्टाचार्य को जरा हटके जरा बचके फिल्म के गाने तेरे वास्ते के लिए यह अवार्ड दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ प्लेबैक सिंगर का अवार्ड किसे मिला है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा भूपेंद्र बब्बल को। तो दोस्तों भूपेंद्र बब्बल को एनिमल फिल्म के गाने अर्जन वैली के लिए सर्वश्रेष्ठ प्लेबैक सिंगर का अवार्ड दिया गया है। इस लेक्चर का अंतिम क्वेश्चन है, फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ प्लेबैक सिंगर फीमेल का अवार्ड किसे मिला है? आंसर हो जाएगा शिल्पा राव को। तो दोस्तों शिल्पा राव को पठान फिल्म के गाने बेशर्म रंग के लिए सर्वश्रेष्ठ प्लेबैक सिंगर फीमेल का अवार्ड मिला है। तो दोस्तों ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इन्हें नोट कर लीजिएगा। Pdf के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम पर जाना है, studykar ऑफिशियल सर्च करना है तो हमारा चैनल मिल जाएगा। इस चैनल को ज्वाइन करना है तो आपको Pdf मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोस्तों ऐप पर आपको Ebook, Test Series, Pdf और डेली क्विज ये सभी मिल जाएंगे। तो इन सभी को प्राप्त करने के लिए ऐप को डाउनलोड कर लें। ऐप पर आपको ईयरली और Monthly Current Affairs की Ebook भी मिल जाएगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। तो दोस्तों तो इन सभी को आप ऐप से प्राप्त कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।